Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Subhash study centre. कक्षा 10 के जितने भी मेरे प्यारे बच्चे 2024-2025 की अर्धवार्षिक परीक्षा में 70 में 70 का स्कोर करना चाहते हैं, मैं आपके लिए लेकर के आ चुका हूं हिंदी विषय का मॉडल पेपर। मेरे प्यारे बच्चों, अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर सेम इसी पैटर्न पर आएगा और आप सभी को पता होगा या आपने अपने अध्यापकों से पता किया होगा कि अर्धवार्षिक परीक्षा के अंक आपके बोर्ड एग्जाम में भी जुड़ते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, इसलिए आपको सबसे पहले अर्धवार्षिक परीक्षा की तैयारी करनी है। जब भी आपका पेपर होगा, पेपर का पैटर्न सेम यही रहेगा। किस तरह के पेपर में प्रश्न आएंगे, यानी आपका जो अर्धवार्षिक पेपर होगा उसमें प्रश्न कैसे आएंगे, सारी चीज़ें मैं क्लियर करा दूंगा। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण हिंदी विषय के मॉडल पेपर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, इसके प्रश्नों का एनालिसिस करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाएगा। पेपर का पूर्णांक रहेगा सत्तर अंकों का। कुछ निर्देश हैं सामान्य से जिनको आपको पढ़ लेना है और इन्हीं निर्देशों के अनुसार ही आपको आगे कार्य करना है। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर निर्देश है पहला, पंद्रह मिनट पहले आपको पेपर मिलेगा पढ़ने के लिए। प्रश्न पत्र दो खंडों में विभक्त रहेगा, खंड आ और खंड बा में। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न दिए रहेंगे, जिसमें से सही विकल्प का चयन करके आपको ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूरी तरह से काला करना है। बीस बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे जिनका उत्तर आपको ओ एम आर सीट में भरना होगा। काले पेन से भरेंगे तो बहुत अच्छी बात है। और मेरे प्यारे बच्चों, खंड आ में जो बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न होगा कितने नंबर का, एक नंबर का। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, फिर खंड बा में जो प्रश्न आएंगे पचास नंबर के होंगे, इनका उत्तर आपको लिखना होगा कॉपी पर। और इसी तरह आपको बोर्ड पर, यानी जो बोर्ड एग्जाम होगा दो हज़ार पच्चीस का, उसमें भी आपको पचास नंबर के प्रश्न वर्णनात्मक और बीस नंबर के प्रश्न बहुविकल्पी देखने को मिलेंगे। तो इस मॉडल पेपर के सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लेना। ये आपकी अर्धवार्षिक और बोर्ड परीक्षा दोनों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। खंड आ के अंतर्गत प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है, बहुविकल्पी प्रश्न है और पूर्णांक कितना है, बीस अंकों का। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, पहला प्रश्न यहाँ पर मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चिंतामणि निबंध संग्रह है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, चिंतामणि मेरे प्यारे बच्चों किसके द्वारा लिखा गया निबंध है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा लिखा गया निबंध है। यदि प्रश्न आता है कि चिंतामणि किस विधा पर आधारित रचना है, तो यह निबंध विधा पर आधारित रचना है।
जिसके लेखक हैं मेरे प्यारे बच्चों आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। दूसरा प्रश्न है, आकाशदीप और प्रतिध्वनि किस विधा की रचना है? तो आकाशदीप और प्रतिध्वनि मेरे प्यारे बच्चों ये कहानी विधा पर आधारित रचनाएं हैं और ये दोनों कहानियां हैं किसकी? जयशंकर प्रसाद जी की। आप लोग ध्यान देंगे, जयशंकर प्रसाद जी हैं आकाशदीप और प्रतिध्वनि नामक कहानी के लेखक। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न यहाँ पर है, ठूठा आम किसकी रचना है? तो ठूठा आम मेरे प्यारे बच्चों किसकी रचना है? यह रचना है भगवत शरण उपाध्याय जी की। डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। और यदि आपकी बोर्ड परीक्षा में या अर्धवार्षिक परीक्षा में एक प्रश्न आता है कि ठूठा आम किस विधा की रचना है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? ठूठा आम मेरे प्यारे बच्चों निबंध विधा पर आधारित रचना है। मैं एक प्रश्न से कई प्रश्न क्लियर कराता चल रहा हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, अन्यथा महत्वपूर्ण प्रश्न छूट जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न है, अपनी खबर किस विधा की रचना है? तो अपनी खबर मेरे प्यारे बच्चों किस विधा की रचना है? आत्मकथा विधा पर आधारित रचना है। यहाँ पर डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि प्रश्न में आता है अपनी खबर के लेखक कौन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पांडेय बेचन शर्मा उग्र। पांडेय बेचन, बेचन शर्मा उग्र। आप लोग ध्यान दीजिएगा, पांडेय बेचन शर्मा उग्र जी हैं अपनी खबर आत्मकथा के लेखक। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकार हैं? मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर राइट आंसर होगा सी वाला ऑप्शन, राहुल सांकृत्यायन जी। अगला प्रश्न है, श्री कृष्ण गीतावली के रचयिता कौन हैं? तो श्री कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? राइट आंसर हो जाएगा गोस्वामी तुलसीदास जी की। और अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों कह रहा है, रीति काल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि कौन हैं? तो रीति काल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि हैं मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रीति काल के वीर रस के कवि हैं महाकवि भूषण। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, छायावाद की मुख्य विशेषता क्या है? तो छायावाद की मुख्य विशेषता है प्रकृति का मानवीयकरण या यथार्थ चित्रण। इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर है मेरे प्यारे बच्चों प्रकृति का मानवीयकरण। यहाँ पर सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है सन 1943 ईस्वी।
अब यहाँ पर एक प्रश्न और आ सकता है आपकी वार्षिक और अर्धवार्षिक परीक्षा में, तार सप्तक का प्रकाशन या संपादन किसने किया था? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी ने तार सप्तक का संपादन या प्रकाशन किया था। कब? सन 1943 ईस्वी में। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर अगला प्रश्न है, आधुनिक काल की समय सीमा यहाँ पर की होगा। थोड़ा सा मिसप्रिंट है मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग मैनेज कर लेना, मैं यहाँ पर सही कर रहा हूँ। आधुनिक काल की समय सीमा क्या है, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न का विकल्प इस प्रकार से दिए गए हैं इस प्रश्न के। तो आधुनिक काल की समय सीमा है मेरे प्यारे बच्चों, डी वाला ऑप्शन सही होगा, सन 1843 ईस्वी से अब तक का समय आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न है, मणि खोए भुजंग सी जननी फनसा पटक रही थी शीस, अंधी आज बनाकर मुझको न्याय किया तुमने जगदीश, किया न्याय तुमने जगदीश। तो मेरे प्यारे बच्चों, पूछ रहा है कि इन पंक्तियों में रस कौन सा है, तो इन पंक्तियों में कौन सा रस है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर है करुण रस। क्योंकि जिस प्रकार से कोई भुजंग अर्थात सर्प की मणि खो जाती है तो वह क्या करता है, अपना फन यानी अपना फन पटक पटक कर अपने प्राणों को त्याग देता है। ठीक उसी प्रकार से जब श्रवण कुमार के माता पिता ने जाना कि मेरे पुत्र का देहांत हो गया है, तो वही उनके माता पिता वहीं पर सर पटक पटक कर ईश्वर से विनती करने लगे कि तुमने आज कैसा न्याय किया है हम लोगों के साथ। और यहाँ पर कौन सा रस है, तो दुख है यानी शोक है, तो यहाँ पर है करुण रस। मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न, चरण कमल बंदो हरिराई में उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो चरण कमल बंदो हरिराई में रूपक अलंकार है, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला है प्रश्न, सममात्रिक छंद है। सममात्रिक छंद कौन सा है? तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सममात्रिक छंद है यहाँ पर सोरठा। सोरठा छंद के पहले और तीसरे चरण में मेरे प्यारे बच्चों होती हैं ग्यारह ग्यारह मात्राएं। आप लोग यहाँ पर याद कर लीजिएगा, क्या पता प्रश्न में आ जाए कि सोरठा छंद के पहले और तीसरे चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं। सोरठा छंद के दूसरे और चौथे चरण में मेरे प्यारे बच्चों होती हैं तेरह तेरह मात्राएं। आप, आपने इस प्रश्न से कुल तीन प्रश्नों को तैयार कर लिया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो बिल्कुल आपको पसंद आएगा। आप लोग इन सभी प्रश्नों को रट लीजिएगा। मेरे प्यारे बच्चों, अगला जो प्रश्न है कह रहा है, पर्यावरण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? तो यहाँ पर पर्यावरण शब्द में उपसर्ग क्या है? वर्ण है मूल शब्द। वरुण, वर्ण क्या है? मूल शब्द है। इसमें पर्यावरण मेरे परि यहाँ पर जोड़ दिया जोड़ दिया गया है तो पर्यावरण हो गया है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निर्जन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो निर्जन शब्द में मेरे प्यारे बच्चों निर उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। लाभ हानि में समास कौन सा है? तो जहां पर पहला पद और दूसरा पद, पहला पद क्या है? हानि। यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, हानि लाभ में समास क्या है? तो हानि है पहला पद और दूसरा पद है लाभ। जहां पर दोनों पदों की क्या हो, प्रधानता हो, दोनों पदों की बराबर वैल्यू हो, वहां पर होता है मेरे प्यारे बच्चों कौन सा समास? द्वंद्व समास होता है। और जब इनका विग्रह करते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाता है? और लग जाता है, लाभ और हानि हो जाता है। मेरे प्यारे बच्चों, जब इनका समास होता है तो और का क्या हो जाता है? लोप हो जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है, सूरज का तत्सम रूप क्या है? तो सूरज का तत्सम रूप हो जाएगा सूर्य। अगला है प्रश्न, तद पुल्लिंग शब्द का चतुर्थी विभक्ति एक वचन में रूप क्या होगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर है सी वाला ऑप्शन, तस्मय हो जाएगा। अगला है प्रश्न, वह जाता है वाक्य है। तो वह जाता है वाक्य कैसा वाक्य है? बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, सरल वाक्य है। अगला प्रश्न है, शिक्षक कक्षा में छात्र से पढ़वाता है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रेरणार्थक क्रिया। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे खंड बा, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न होंगे, 50 नंबर के प्रश्न होंगे। प्रश्न यहाँ पर है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। छह नंबर का प्रश्न आएगा। गद्यांश जो यहाँ पर है इतनी बार बोर्ड परीक्षा में आया है कि मैं आपको क्या बताऊं, इसको आप लोग जरूर तैयार कर लेना। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर कह रहा है कि कुसंग का ज्वार, यहाँ पर ज्वार होगा, कुसंग का ज्वर होगा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। और मेरे प्यारे बच्चों, इस गद्यांश का पहला प्रश्न आप लोग ध्यान दो, यहाँ पर कह रहा है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ में आपको पाठ और लेखक का नाम लिखना होता है। तो यह गद्यांश लिया गया है मित्रता पाठ से, जिसके लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। कौन है लेखक? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं इस पाठ के लेखक। मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो जो रेखांकित अंश है उसी की व्याख्या करनी है, पूरे गद्यांश की व्याख्या आपको नहीं करनी। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर अथवा में भी एक गद्यांश दिया गया है। ईर्ष्या से बचने का उपाय मानसिक अनुशासन है। जो भी ईर्ष्यालु स्वभाव का है उसे फालतू बातों के बारे में सोचने की आदत छोड़ देनी चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो यह लिया गया है किस पाठ से? ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, मेरे मन से। पाठ का नाम है ईर्ष्या तो न गई मेरे मन से। लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर जी। लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर जी। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग एक बात और ध्यान दीजिएगा, जो तीसरा प्रश्न आता है इसका उत्तर आप गद्यांश में ही आसानी से खोज सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक पद्यांश का, पद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। तो पहला पद्यांश मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चरण कमल बंदो हरिराई जाकी कृपा जा, सॉरी मेरे प्यारे बच्चों, जाकी कृपा पंगु गिरि लांघ है अंधे को सब कछु दर्शाई। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो किस पाठ से रचित है पद्यांश? पद शीर्षक पाठ से। रचनाकार हैं सूरदास जी। फिर जो रेखांकित अंश होगा उसी की व्याख्या करनी है, और जो एक और प्रश्न होगा उसका उत्तर आपको पद्यांश में ही मिल जाएगा। अथवा में भी पद्यांश है, नभ में गर्वित झुकता न शीस पर अंक लिए हैं दीन छार। यह जो पद्यांश है, क्योंकि इसमें भी संदर्भ लिखना है, करना आपको एक ही है, लेकिन मैं आपको बताता चल रहा हूं कि कौन सा पद्यांश किस पाठ से है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हिमालय से, हिमालय से शीर्षक पाठ से यह जो है पद्यांश है, और रचनाकार हैं महादेवी वर्मा जी, महादेवी वर्मा जी हैं। अगला है प्रश्न, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है आपको। पांच नंबर का प्रश्न आएगा। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च केंद्र स्थलम अस्ति, वाराणसी शीर्षक पाठ से लिया गया है। मेरे प्यारे बच्चों, आप यहाँ पर देखेंगे अथवा में भी एक गद्यांश है, नागरिकः बहुकालम यावत अचिंतयत परम पहेलिकायाः उत्तरम दातुम समर्था ना अभवत। यह जो है किस पाठ से है? प्रबुद्धो ग्रामीणा, प्रबुद्धो ग्रामीणा शीर्षक पाठ से लिया गया है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे आप लोग, दिए गए संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कह रहा है बंधनम मरणम वापि जयो वापि पराजयः, यह जो है किस पाठ से है? धीरः धीरेण पूज्यते, वीरः धीरेण पूज्यते शीर्षक पाठ से लिया गया। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आप यहाँ पर देखेंगे अथवा में भी है यहाँ पर पद्यांश, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत्, यह पद्यांश लिया गया है भारतीय संस्कृति शीर्षक पाठ से। और आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसके बाद प्रश्न संख्या जो पाँच आएगा, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना है। तीन नंबर का प्रश्न होगा। प्रत्येक खंड काव्य से दो दो प्रश्न हैं। जो भी खंड काव्य आपके जिले के लिए निर्धारित है उस खंड काव्य के किसी एक प्रश्न का उत्तर देना होगा। चलिए अगला प्रश्न है छह का के अंतर्गत, यहाँ पर दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय आपको लिखना है, उनकी किसी एक रचना का नाम लिखना है। पाँच नंबर आपको मिलेंगे। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों कवियों का जीवन, सॉरी मेरे प्यारे बच्चों, इन तीनों लेखकों का जीवन परिचय आप लोग तैयार कर लीजिएगा। और ये तीनों जीवन परिचय आपकी बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। अगला प्रश्न, दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय आपको लिखना होगा और उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखना है। पाँच नंबर का प्रश्न आएगा। सूरदास, तुलसीदास, महादेवी वर्मा, ये तीनों कवियों का जीवन परिचय आप लोग तैयार कर लो, मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। चलिए अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, दो नंबर का प्रश्न आएगा। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित विषय पर पत्र लिखिए। तो शहर की सफाई है तो अपने शहर के मुख्य अधिकार नगर अधिकारी को पत्र लिखना है, अथवा छात्रवृत्ति कर, प्राप्त करने हैं तो अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को एक प्रार्थना पत्र लिखिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर किसी एक प्रश्न का उत्तर करेंगे आप, चार नंबर आपको मिलेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर आपको संस्कृत में करना है, दो नंबर का प्रश्न आएगा। चलिए यहाँ पर इन सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो विषय यहाँ पर हैं विज्ञान अभिशाप या वरदान, प्रदूषण की समस्या और समाधान, स्वदेश प्रेम या देश प्रेम, देशाटन से लाभ, छात्र जीवन में अनुशासन का महत्व। मेरे प्यारे बच्चों, सात नंबर का आएगा निबंध पर आधारित। तो आप इस मॉडल पेपर को जरूर तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपकी अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, एक बार वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना। चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।